अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे ctet exam दो हज़ार बीस लेटेस्ट अपडेट। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है सोलह अगस्त दो हज़ार बीस की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग न्यूज। जी हाँ दोस्तों, ctet पाँच जुलाई दो हज़ार बीस लेटेस्ट अपडेट को हम इस वीडियो में देखेंगे। क्या दोस्तों परीक्षा की नई तारीख जारी हो चुकी है, उसको भी देखेंगे। एक बात और आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दें कि कोरोना वायरस से दोस्तों अब परीक्षा आपकी रुकेगी नहीं। जी हाँ दोस्तों, कोरोना वायरस के चाहे एक दिन में एक लाख केस आए, दस लाख केस आए, अब आपका पेपर रुकेगा नहीं। अगर दोस्तों परीक्षा की जैसे ही कोई तारीख आती है उसको अभी हम देखते हैं इस वीडियो में, लेकिन आपको कुछ नए शिक्षक भर्ती को लेकर एक अपडेट दे दें। देखिए, चुनाव से पहले बिहार में नौकरियों की बहार, डॉक्टर और टीचर समेत इन विभागों में बम्पर वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, इस अपडेट्स को पहले आप देख लीजिए, क्योंकि यूपी में भी दोस्तों दो हज़ार बाईस में चुनाव आने वाले हैं और वहां पर भी दोस्तों यूपी में अगर आप रहते तो आपके लिए बड़ी वैकेंसी देखने को मिलेगी। चुनाव से पहले बिहार में नौकरियों की बहार, डॉक्टर और टीचर समेत इन विभागों में बम्पर वैकेंसी। ये दोस्तों बिहार सरकार की तरफ से अपडेट है और सबसे बड़ी अपडेट आपको बता दें, जो बच्चे बेरोजगार है, लॉकडाउन में दोस्तों नौकरियां गई हैं काफी छात्रों की, तो आप सोच रहे होंगे यार नौकरी कहाँ से मिले, तो आपके सामने दोस्तों एक विकल्प हो सकता है कि टीचर की दोस्तों नौकरी आप ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने बीएड या डीएलएड का कोर्स कर रखा है तो नौकरी की दोस्तों बम्पर वैकेंसी आने वाली है। चलिए कुछ बातें और देखते हैं। आपको बता दें कि यूपी में दोस्तों सहायक अध्यापक के पचास हजार से अधिक पद खाली हैं। जी हाँ दोस्तों, दो हज़ार बाईस में यूपी में भी चुनाव होने वाले हैं, तो सिंपल सी बात है दोस्तों दो हज़ार बीस नहीं दो हज़ार इक्कीस में यहाँ पर भी दोस्तों मतलब बड़ी संख्या में कुछ वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। तो जो बच्चे भी बेरोजगार हैं, अगर आप दोस्तों ctet के पेपर दे रहे हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपको नौकरी कब और कहाँ से कैसे मिल सकती है। देखिए दोस्तों, जब कोई वैकेंसी बड़ी मात्रा में आती है ना तो वहां पर नौकरी पाना काफी आसान हो जाता है। नहीं तो कुछ जगह दोस्तों वैकेंसी आती है पाँच सौ छह सौ वैकेंसियां, पाँच छह हजार पदों पर वैकेंसी में कंपटीशन काफी टफ होता है। लेकिन दोस्तों जो यूपी में वैकेंसी आती है, कभी उनहत्तर हजार, दोस्तों आपको पता है कि कोर्ट केस में अभी चल रहा है मामला, उनहत्तर हजार, उससे पहले दोस्तों अड़सठ हजार पाँच सौ करके एक भर्ती आई थी, ये कंप्लीट हो चुकी है अड़सठ हजार पाँच सौ वाली। उनहत्तर हजार वाला मामला कोर्ट में, ये भी दोस्तों कंप्लीट ही समझिए इसको। उसके बाद दोस्तों कोई बड़ी भर्ती के लिए और भी तैयारियां चल रही हैं। तो आपको बता दें कि जल्दी आपको दोस्तों देखने को मिलेगी एक बड़ी शिक्षक भर्ती। लेकिन हाँ, अब दोस्तों आपके मन में एक सवाल और होगा कि ctet दो हज़ार बीस दिसंबर के लिए आवेदन कब से होंगे। जी हाँ दोस्तों, बहुत से छात्र ऐसे होंगे जो ctet पाँच जुलाई के लिए आवेदन नहीं कर पाए होंगे, उस समय रजिस्टर्ड नहीं रहे होंगे। अब उनके मन में दोस्तों सवाल जरूर होगा कि यार हम दिसंबर वाला आवेदन कर पाएंगे या नहीं, और होगा तो कब से होगा। एक और अपडेट आपको बता दें ctet को लेकर ही, देखिए ctet और टेट को लेकर नई शिक्षा नीति में किए गए मतलब कई अहम बदलाव, भर्ती प्रक्रिया पर भी दोस्तों पड़ेगा असर, जाने डिटेल्स में। तो दोस्तों अभी हम आपको डिटेल्स में बताने वाले हैं कि जो ये नई शिक्षा नीति आई है उससे दोस्तों क्या क्या बदलाव होंगे ctet और टेट की परीक्षाओं में। अगर उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाली दोस्तों वीडियो के हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और इस वीडियो को फिलहाल अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, ताकि दोस्तों उन तक भी सारी डिटेल्स पहुंच जाए। और वीडियो को लाइक ना किया तो लाइक वाली बटन पर क्लिक करके पहले लाइक वाली बटन को दोस्तों नीला कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि करके सारी अपडेट्स। पहले बिहार की अपडेट, अगर आप लोग बिहार में रह रहे हैं और क्या आपको मौका मिलेगा या नहीं कि अन्य राज्य को अन्य राज्यों के मतलब छात्रों को, तो कितनी वैकेंसी आ रही है दोस्तों पहले इसको हम देख लेते हैं। बिहार में सरकारी नौकरियों की बाहर प्रदेश में चुनावी वर्ष में विभिन्न विभागों में लगभग पचास हजार खाली पदों पर भर्तियां की जाएंगी। सोचिए दोस्तों एक साथ पचास हजार पदों पर, जो कि दोस्तों कभी नहीं हो रही थी। मतलब जब भी चुनाव आता है तो मतलब छात्रों के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर आता है, नौकरी पाने की उम्मीद जग जाती है। प्रदेश में उच्च माध्यमिक विद्यालयों में दोस्तों तैंतीस हजार नौ सौ सोलह शिक्षकों की नियुक्ति समेत चार हजार नौ सौ सत्तानवे नर्सों और चार हजार चिकित्सकों की नियुक्ति, चार हजार विश्वविद्यालय कॉलेजों शिक्षकों की नियुक्ति और उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले दो सौ पचास खिलाड़ियों की नियुक्ति की जाएगी। तो दोस्तों इस आशय की घोषणा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शनिवार को झंडोत्तोलन के बाद समारोह को संबोधन करते हुए किया। तो दोस्तों देख लीजिए कितनी बड़ी संख्या में भर्तियां आने वाली। तो आपके सामने दोस्तों ये सब लिस्ट है। उसके बाद चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि क्या असर पड़ेगा नई शिक्षा नीति का। उसके बाद दोस्तों यूपी की वैकेंसियों के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यूपी में दोस्तों बड़ी संख्या में हमेशा वैकेंसी आती है। अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी रहेगी। पहले दोस्तों चलिए टेट वाला मैटर देख लेते हैं, क्या बदलाव होगा नई शिक्षा नीति के बाद। केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने स्कूलों में शिक्षा के तरीकों को सुधारने के लिए, शिक्षक भर्ती और शिक्षक शिक्षा में सुधार के लिए new education policy N E P दो हज़ार बीस पेश की है। इस शिक्षा नीति के लागू होने के बाद के वी एस, एन वी एस और अन्य केंद्रीय विद्यालय द्वारा ctet और टेट योग्य शिक्षकों की भर्ती के तरीके बदल जाएंगे। इसके अलावा यह नीति चार वर्षीय एकीकृत बी एड डिग्री और व्यक्तिगत शिक्षक शिक्षा संस्थानों में के मतलब दोस्तों कई बदलाव लेकर आया है। इसके अलावा दोस्तों यह नीति स्कूलों में छात्रों को शिक्षा प्रदान करने के तरीके को भी बदलाव ठीक है लाती है। एक बार दोस्तों ये चेंजेस लागू हो जाने के बाद शिक्षकों को अपने शिक्षण के तरीकों को बदलना होगा और फाउंडेशनल साक्षरता और संख्यात्मकता पर ध्यान देना होगा। वर्तमान शिक्षा नीति दोस्तों टेन प्लस टू पाठ्यक्रम की जगह five plus three plus three plus four school शिक्षा प्रणाली लाई जाएगी लाई गई है। मतलब इस पाठ्यक्रम के तहत five plus three plus three कक्षा एक से लेकर दोस्तों आठ के लिए है, जो कि उन शिक्षकों द्वारा पढ़ाए जाते हैं जिन्होंने केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा या किसी भी राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट परीक्षा उत्तीर्ण की है। संस्थापक चरण दोस्तों प्रारंभिक चरण और माध्यमिक चरण के लिए छात्रों को तैयार करने के लिए ctet या टेट योग्य शिक्षकों की आवश्यकता फिर देखिए, मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में कक्षा पांचवी तक का पढ़ाना। कक्षा पांचवी तक पढ़ाने वाले शिक्षकों को मातृभाषा हिंदी या उनकी संबंधित क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा प्रदान करनी होगी। नीति में कहा गया है कि कक्षा आठवीं तक मातृभाषा में शिक्षक को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। ctet या टेट योग्य शिक्षकों को छात्रों को हिंदी या उनकी मूल भाषा सिखाने के लिए कहा जाएगा। इसके लिए शिक्षकों को हिंदी पर अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इस बात का जरा ध्यान आपको रखना होगा क्योंकि अब कुछ चीजें बदल रही हैं, तो अगर आप उसके साथ नहीं बदलेंगे तो आप फिर पिछड़ जाएंगे। इंटरेक्टिव शिक्षण और विश्लेषण आधारित लर्निंग होगा। उसके बाद देखिए, शिक्षकों के लिए पारदर्शी भर्ती प्रक्रिया। शिक्षकों की भर्ती करने वाले स्कूलों और संस्थानों को शिक्षक भर्ती के लिए मजबूत और पारदर्शी प्रक्रिया का पालन करना होगा। इस उद्देश्य के लिए सरकार शिक्षकों के लिए नए पेशेवर मानक, ठीक है, एन पी एच टी विकसित करेगी। इसके अलावा शिक्षकों की पदोन्नति पूरी तरह से योग्यता के आधार पर होगी। इससे ctet या टेट के योग्य उम्मीदवारों के लिए के वी एस, एन वी एस या अन्य स्कूलों में नौकरी प्राप्त करना आसान हो जाएगा। शिक्षण में दोस्तों प्रौद्योगिकी का उपयोग किया जाएगा। चार ईयर मतलब बी एड डिग्री का दोस्तों आगे जरूरत पड़ेगी। ये सब दोस्तों पूरा मैटर है। तो आपने दोस्तों देख लिया कि एक बात और दोस्तों इसमें था ना कि जब आपकी नौकरी लगेगी तो इसमें एक डेमो या इंटरव्यू राउंड को दोस्तों रखने की बात कही गई है। जी हाँ दोस्तों, ये अभी पूरी तरह से कंफर्म नहीं है कि मतलब जो नौकरियां दोस्तों आएंगी आने वाले टाइम में शिक्षक भर्ती में, तो उसमें आपका दोस्तों इंटरव्यू होगा या नहीं। लेकिन दोस्तों कुछ जगह दोस्तों बातें आई थी अपडेट में कि हाँ इंटरव्यू हो सकता है। देखिए दोस्तों, इंटरव्यू इसलिए कराया जाएगा कि जैसे मान लेते हैं कि अगर आप किसी ऐसे स्कूल में पढ़ाने जाते हैं जहाँ के बच्चों को सिर्फ भोजपुरी लैंग्वेज आती है, ठीक, समझिए इसको, भोजपुरी आती है और दोस्तों आपको सिर्फ इंग्लिश आती है, ठीक है, तो आप वहां पर कैसे पढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों जब आप वहां पर डेमो या इंटरव्यू राउंड देंगे तो वहां से आप बाहर कर दिए जाएंगे। तो वहां पर मतलब उस टीचर की जरूरत पड़ेगी जिस टीचर को भोजपुरी लैंग्वेज पर कमांड अच्छी है। तो काफी दोस्तों चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे आने वाले टाइम में, तैयार रहिए आप। जैसा कि दोस्तों हमने बताया आपको कि सहायक अध्यापक के पचास हजार से अधिक पद खाली हैं यू पी में। तो मतलब दोस्तों आने वाले टाइम में मतलब ये बड़ी भर्तियां देखिए आने वाली हैं। तो आप लोग अभी से ctet या दोस्तों कोई भी टेट की परीक्षा पास करके बैठे रहिए, क्योंकि ऐसी बड़ी बड़ी भर्तियां सिर्फ चुनाव के दौरान ही आपको देखने को मिलेंगी। तो फायदा उठा लीजिएगा, नहीं तो फिर आप लोग नहीं होता परेशान ही रहेंगे। तो मौके पर दोस्तों चौका आपको मारना पड़ेगा, तो अभी से आप इसके लिए लग जाइए। सहायक अध्यापक की दोस्तों बड़ी बड़ी भर्तियां आपका इंतजार कर रही है, लेकिन दो हज़ार बीस में मत उम्मीद करिएगा। दो हज़ार इक्कीस अगर आप यू पी के निवासी हैं, स्टूडेंट्स हैं, तो दो हज़ार इक्कीस दोस्तों आपके लिए नौकरियों की बाहर एक तरह से आने वाली है। दो हज़ार बीस तो अब ऐसे भी निकल ही जाएगा जल्दी ही लॉकडाउन में दोस्तों। और आपको बता दें कोरोना वायरस की क्या स्थिति है हमारे देश में। इस समय दोस्तों हमारा देश में मतलब दुनिया के सबसे ज्यादा कोरोना मरीज सामने आ रहे हैं। पिछले चौबीस घंटे में दोस्तों हमारे देश में सबसे ज्यादा कोरोना के मामले सामने आए, तिरसठ हजार से अधिक कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए। दूसरे नंबर पर अमेरिका रहा, तिरपन हजार से अधिक कोरोना मामले। तीसरे नंबर पर ब्राजील। बाकी दोस्तों अन्य देशों में लगभग कोरोना कंट्रोल हो चुका है। ये दोस्तों ऊपर के जो आप तीन देश देख रहे हैं बस यहीं पर कोरोना बचा है अच्छी मात्रा में, नहीं तो बाकी देशों में दोस्तों कोरोना लगभग लगभग कंट्रोल हो चुका है।
इंडिया में दोस्तों इस समय हालत ज़्यादा खराब है, आपको सच्चाई पता होनी चाहिए। और अब तक दोस्तों हमारे देश में पचास हजार से अधिक लोगों ने कोरोना वायरस के चलते अपनी जान गंवा दी। जी हाँ दोस्तों, हो सकता है कि उनको अन्य बीमारी भी रही हो, लेकिन उसमें कोरोना आया तो उसमें थोड़ा बूस्टर कर दिया, इसलिए जान ज़्यादा गई है। तो आप लोग सावधानी बरतिए, घर पर रहिए। लेकिन एक बात और, अब बात कर लेते हैं परीक्षा की तारीख को लेकर। जी हाँ दोस्तों, परीक्षा की दोस्तों देखिए तारीख और परीक्षा रुकेगी क्यों नहीं, आपको बता दें। अभी दोस्तों अगर आप यूपी में रहते हो तो आपको पता होगा बीएड की दोस्तों एक एंट्रेंस एग्जाम कराया गया बीएड के लिए, ठीक है। आप लोग बीएड या डीएलएड के ही छात्र होंगे। तो दोस्तों नौ अगस्त को एंट्रेंस एग्जाम हुआ, जहाँ पर साढ़े चार लाख बच्चे अपीयर हुए थे। उसके बाद दोस्तों बीएड के बाद आज सोलह तारीख आज ही है ना, तो आज ही दोस्तों बीईओ का एग्जाम हो रहा है। जो बच्चे बीएड कर लेते, पास कर लेते, उनको मौका मिलता है बीईओ का फॉर्म भरने का, ठीक है, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, उनका पेपर आज हो रहा है, जहां पर साढ़े पांच लाख बच्चे पेपर में आने वाले हैं। सोचिए दोस्तों, दो बड़े मतलब पेपर हो चुके हैं यूपी में, तो मतलब आप ctet का जो एग्जाम है, देखिए दोस्तों सरकार की एक तरह से नई पॉलिसी अब ये आ गई है ना, जिसको पेपर देना हो दे, जिसको ना देना हो मत दे, ठीक है, किसी को फर्क नहीं पड़ रहा, बस यही है। अगर आप कहेंगे कोरोना वायरस है तो बात यही समझ लीजिए कि आप घर पर रहिए, मत दीजिए पेपर, जिनको देना हो दे दे। तो अब दोस्तों ये पॉलिसी पर अगर ये फार्मूला चलेगा तब तो वही बात है ना कि सबके साथ समानता का व्यवहार नहीं हो रहा। कुछ छात्र ऐसे हो सकते हैं जिनके घर में कोई कोरोना पेशेंट हो सकता है, या कोई छात्र खुद ही कोरोना वायरस से पॉजिटिव हो सकता है, कैसे पहुंचेगा सेंटर तक, तो बहुत सी दोस्तों दिक्कतें हैं। लेकिन अब वही पॉलिसी को अपनाया जा रहा है, जिसको पेपर देना हो दे दे, जिसको ना देना हो ना दे, तो बस वही है। तो आप लोग परीक्षा के लिए बिल्कुल तैयार बैठे रहिए। जल्दी दोस्तों आपकी परीक्षा की नई तारीख आपको बता दें, सितंबर में दोस्तों पेपर होने के पूरे आसार हैं। अक्टूबर तक दोस्तों आपकी परीक्षा नहीं टलेगी, सितंबर में हर हालत में इस पेपर को करा लिया जाएगा। फिर दोस्तों आप कहेंगे यार दिल्ली में, मुंबई में या कहीं कोरोना वायरस ज्यादा है, तो बस वही हम कहेंगे जिसको पेपर देना होगा देगा, नहीं देना हो अगली बार फॉर्म भरिएगा, अगली बार दीजिएगा। लेकिन दोस्तों ये नई पॉलिसी है सरकार की एक तरह से। तो अभी दोस्तों हमने जैसा बता दिया है, यूपी में दोस्तों जो आज का पेपर हो रहा है उसमें कई छात्रों ने कोर्ट का सहारा लिया, कोर्ट में मामला गया, तो वहां से भी दोस्तों कोर्ट से भी कोई राहत नहीं मिली छात्रों को। और यूपी में दोस्तों छात्रों ने राज्यपाल से गुहार लगाई, चीफ जस्टिस से गुहार लगाई, लेकिन कुछ नहीं हुआ। तो कुल मिला के आप लोग भी तैयार रहिए, परीक्षा के लिए बिल्कुल तैयार रहिए। मतलब जैसे नहीं होता है कि कल पेपर हो तो कल के लिए हम तैयार बैठे हैं, तो अब ज्यादा समय आपको मिलेगा नहीं। हो सकता है दोस्तों समय इतना कम हो कि आप रिवीजन भी ना कर पाए सही तरीके से। तो अब आप लोग परीक्षा के लिए लग जाइए। तो परीक्षा की नई तारीख दोस्तों आपको बता दें, सितंबर में हर हालत में आपका पेपर हो जाएगा। अगर ठीक रहा सब कुछ तो हो सकता है कि अगस्त इसी महीने में पेपर करा लिया जाए, क्योंकि ctet दिसंबर की दोस्तों अब तैयारियां शुरू होनी है। जी हाँ दोस्तों, बहुत से छात्र ऐसे हैं जो ctet दिसंबर के लिए अभी से तैयारियों में लग चुके हैं। आवेदन की दोस्तों बात बची है, अभी आवेदन जल्दी आपको देखने को मिलेगा। आवेदन दोस्तों ctet पांच जुलाई वाला पेपर हो जाए उसके बाद ही शुरू होगा। ठीक है, मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में और भी अधिक अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। अगर दोस्तों आप लोग यूपी टेट की भी तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे, स्टे कनेक्टेड।